तो नमस्कार प्रिय विद्यार्थीगण, आज के वीडियो में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो आज के वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं चित्रकला के बारे में। जो लोग जो 2024 में जो लोग UP Board का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं और चित्रकला लिए हैं, उन्हीं के लिए ये वीडियो है। तो अगर आप भी class 10th में चित्रकला लिए हैं और जो बहुविकल्पी 20 नंबर का जो बहुविकल्पी आता है वो कहाँ से करेंगे उसको हम बता रहे हैं, उसको हम करवा रहे हैं। तो आप लोग अगर बुक से पढ़ेंगे तो पढ़ते रह जाएंगे और हो नहीं पाएगा, ठीक है। बहुत ज़्यादा सिलेबस उसमें दिया रहता है और आप पढ़ नहीं पाएंगे। वहाँ से आपको नहीं पढ़ना है, हम जितना करा रहे हैं बस इतना ही आप अगर कर लेंगे तो आपका काम बन जाएगा। यहीं से पूछा जाएगा, जो हम बता रहे हैं, जो हम पढ़ाएंगे इसी से रहेंगे सभी क्वेश्चन। तो आपको इसको पढ़ लेना है कंटेंट यहाँ से। इसके बाद आप अनसॉल्व पेपर हल कर सकते हैं वहाँ। इसके बाद देखते हैं गुफाओं की संख्या। गुफाओं के बारे में आता है तो गुफाओं की संख्या कितनी है? गुफाओं की संख्या, तो गुफाओं की संख्या, गुफाओं की संख्या, गुफाओं की संख्या देख लेते हैं। तो एलोरा गुफा, एलोरा, एलोरा गुफा की संख्या है कितनी? चौंतीस गुफाएं हैं एलोरा में। एलोरा में चौंतीस गुफाएं हैं। इसके बाद बाघ की गुफा, बाघ की गुफा में है नौ गुफाएं हैं इसमें, ठीक है। बाघ की गुफा, गुफा में नौ गुफाएं हैं, इसको ध्यान रखेंगे। इसके बाद बाद अजंता, अजंता की गुफा की संख्या कितनी है? अजंता, अजंता की गुफा, अजंता को अजिष्ठा भी कहा जाता है, अजिष्ठा भी कहा जाता है, चाहे जो भी एग्जाम में आए। तो इसकी संख्या है, अजंता की गुफा है उनतीस या तीस, दोनों कोई भी ऑप्शन आ सकता है इसमें से, उनतीस या आएगा या तीस आएगा, दोनों में से कोई भी दे सकता है, ठीक है। तो चाहे उनतीस दे चाहे तीस, दोनों सही है। तो अजंता की गुफा उनतीस है या तीस है, दोनों ऑप्शन में एक ही आएगा एग्जाम में आपके, ठीक है। तो ये हो गई गुफाओं की संख्या, ठीक है। अब देखते हैं कौन सी गुफा कहाँ पर है, कहाँ पर कौन सी गुफा है, गुफाओं, गुफाओं, गुफाएं कहाँ पर हैं, कहाँ पर, कहाँ पर कौन सी गुफा है। तो कौन सी गुफा कहाँ पर है उसको देख लेते हैं, ठीक है, उसको देख लेते हैं।
एलोरा, एलोरा हो गया, एलिफेंटा हो गया, एलिफेंटा, एलोरा, एलिफेंटा और अजंता, अजंता, एलोरा, एलिफेंटा, अजंता, ये तीनों गुफाएं हैं आपकी महाराष्ट्र में। महाराष्ट्र कहाँ पर हैं? तीनों हैं महाराष्ट्र में, ठीक है। मतलब पूछ, इसको भी एग्जाम में ये भी पूछ लेता है कि जैसे एलिफेंटा की गुफा कहाँ है, महाराष्ट्र दे दिया, दिल्ली दे दिया और जगह दे दिया तो छत्तीसगढ़ दे सकता है, तो जहाँ है वहाँ लिखना है। तो महाराष्ट्र में ये तीनों गुफाएं हैं। इसके बाद बाघ की गुफा कहाँ है? बाघ की गुफा, बाघ की गुफा है मध्य प्रदेश में है, मध्य प्रदेश में है, यानी एमपी में, एमपी। बाघ की गुफा एमपी में है। इसके बाद एक है जोगी मारा की गुफा, नीचे जगह नहीं है, यहाँ लिख देते हैं जोगी मारा। जोगी मारा की गुफा है, जोगी मारा की गुफा छत्तीसगढ़ में है, छत्तीसगढ़। जोगी मारा कहाँ पर है? छत्तीसगढ़। बस इतना याद कर लेंगे। गुफाओं, गुफा कौन सी गुफा कहाँ कहाँ पर है, ये हो गया आपका, ये टॉपिक हो गया। इसके आगे चलते हैं, अब हम देखते हैं, अब रंगों के बारे में देख लेते हैं, जो कि आपके एग्जाम में रंगों से संबंधित क्वेश्चन आते हैं और हर साल आते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं यहाँ से। तो इसको हम लोग बहुत ही बढ़िया से देखेंगे। चलिए देख लेते हैं इसको, रंगों से संबंधित क्वेश्चन को। जैसे क्वेश्चन पूछ लिया आपसे, क्या पूछ लिया? निम्नलिखित में से, निम्नलिखित, निम्नलिखित में से कौन सा रंग प्राथमिक रंग नहीं है? प्राथमिक रंग नहीं है, नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा रंग प्राथमिक रंग नहीं है? ऑप्शन में दे दिया, पहला ऑप्शन में दे दिया लाल, दूसरा ऑप्शन में दे दिया पीला, तीसरा दे दिया नारंगी, चौथा दे दिया नीला। आप बताइए इसमें से कौन सा प्राथमिक रंग नहीं है? लाल, पीला, नीला, लाल, पीला, नारंगी, नीला, इसमें से कौन सा प्राथमिक रंग नहीं है? तो अगर आपको पता रहेगा तो आप उत्तर दे देंगे, अगर नहीं पता है तो आप तुक्का मार के चले आएंगे और गलत हो जाएगा। ठीक है, तो देखते हैं इसको, देखते हैं, ये एक ट्रिक से देखेंगे हम लोग और एकदम क्लियर हो जाएगा। चलते हैं, देखते हैं। देखिए, देखिए प्राथमिक रंग होते हैं तीन। प्राथमिक रंग यानी प्राइमरी कलर तीन होते हैं। कौन-कौन से होते हैं देख लेते हैं। प्राइमरी कलर होता है लाल, नीला और पीला। लाल, नीला, पीला प्राथमिक रंग हैं। कौन से रंग हैं? प्राथमिक रंग। तो प्राथमिक रंग, प्राथमिक, प्राथमिक रंग बराबर कितने हैं? लाल, नीला और पीला। कौन कौन? लाल, नीला, पीला, ये तीन रंग हैं, प्राथमिक रंग हैं। कौन रंग है? प्राथमिक रंग। तो इसमें से देखिए कौन सा, क्या पूछा है, निम्नलिखित में से कौन सा रंग प्राथमिक नहीं है? प्राथमिक रंग नहीं है। तो देखिए प्राथमिक तो ये है लाल, नीला, पीला। तो लाल, नीला, पीला, ये सभी प्राथमिक हैं। कहने का मतलब यही द्वितीयक है। तब नारंगी जो है ये द्वितीयक है। समझ में आया? तो ऐसे तो एक रंग निकाले हैं ना, तो पूरा समझ लेते हैं। प्राथमिक कितने हैं? लाल, नीला, पीला, ये तो प्राथमिक हो गए। द्वितीयक कौन से होंगे? तो देखिए द्वितीयक वो रंग होते हैं जो प्राथमिक रंगों के मिलाने से बनते हैं। तो प्राथमिक रंगों के मिलाने से कौन सा रंग बनेगा, कौन से रंग बनेंगे, उसको देख लेते हैं। और आपके एग्जाम में ऐसे भी पूछ सकता है कि निम्नलिखित में से कौन सा रंग दो रंगों के मिश्रण से बना है? तो दो रंगों के मिश्रण से द्वितीयक रंग बनते हैं। जो द्वितीयक रंग हैं वही दो रंगों के मिश्रण से बने हैं। प्राथमिक ये लाल, नीला, पीला, ये दो रंगों के मिश्रण से ये नहीं बने हैं, इसको ध्यान रखना है। लाल, नीला, पीला में कोई रंग नहीं मिला है, लाल में कोई रंग नहीं मिला है, पी, नीला में कोई रंग नहीं मिला है, पीला में कोई रंग नहीं मिला है, सिंगल कलर सब ये तीनों होते हैं, ठीक है। और मिक्स कलर जो होते हैं वो द्वितीयक रंग होते हैं। एग्जाम में आया कि किसमें कौन सा रंग दो रंगों के मिश्रण से बना है, तो जो द्वितीयक रंग होंगे वही हैं। कौन कौन से होंगे? तो लाल और नीला मिलाने से क्या बन जाएगा? लाल और नीला मिलाने से बन जाएगा बैगनी। लाल नीला से बैगनी बन जाएगा। और पीला, पीला और नीला से बन जाएगा हरा बन जाएगा। क्या बन जाएगा? हरा बन जाएगा। लाल और पीला से बन जाएगा नारंगी। कौन सा बन जाएगा? नारंगी बन जाएगा। और ये तीनों मिलाने से बने हैं, इसलिए द्वितीयक रंग हैं ये तीनों। द्वितीयक रंग जो होते हैं मिलाने से बनते हैं, मिक्स कलर होते हैं, इसको ध्यान रखना है। ऐसे भी क्वेश्चन आते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा रंग दो रंगों के मिलाने से बना है, या ऐसे भी दे सकता है क्वेश्चन कि नारंगी किन दो रंगों के मिश्रण से बना है। ठीक है, किन दो रंगों के मिश्रण से बना है नारंगी? तो लाल और पीला से बना है नारंगी, इसको भी ध्यान रखना है। तो इसको भी हम लोग लिख लेते हैं, ठीक है। तो पहले द्वितीयक देखते हैं, जो मिलाने से जो बने रंग कौन कौन सा बना। बैगनी एक बना, नीला और पीला मिलाने से हरा बना, लाल और पीला मिला, मिला देने से नारंगी बना। ये तीनों क्या हो गए? द्वितीयक रंग हो गए। यहाँ दिख रहा है ना, चलो द्वितीयक, द्वितीयक रंग हैं कौन कौन से? बैगनी है यहाँ, कौन सा? बैगनी, इसके बाद हरा है, इसके बाद नारंगी है। ये तीनों द्वितीयक रंग हैं, ठीक है। ये तीनों द्वितीयक रंग बने, ठीक है ना। इतना हो गया। और आप लोग पूरा इसको लिखते जाएंगे तभी समझ पाएंगे, नहीं तो अभी तो देख रहे हैं, समझ रहे हैं, फिर बाद में भूल जाएंगे, ठीक है। तो आगे चलते हैं हम लोग, देखते हैं। ये हो गया। तो देखिए किस रंग से मिलाने से कौन सा रंग बना है। तो यहाँ पर देखिए लाल प्लस नीला, लाल प्लस नीला मिला देने से बन गया क्या? बैगनी बन गया। लाल प्लस नीला से बैगनी बना है, ठीक है। इसके बाद नीला प्लस पीला से बन गया क्या? हरा। नीला प्लस पीला से बन गया क्या? हरा। इसके बाद पीला प्लस लाल से बन गया नारंगी। कौन सा? पीला प्लस लाल से बन गया क्या? नारंगी, यानी ऑरेंज कलर बन गया। तो यहाँ से भी क्वेश्चन आते हैं, इसको भी आप लोग याद कर लेंगे। मेन चीज ये, इसी को ध्यान में रखेंगे, इसी से सब बन जाएगा आपका। इसको याद कर लेना है आपको, बार बार देखना है वीडियो, तभी याद कर पाएंगे। और इसको लिखना भी है, जब तक लिखेंगे नहीं तब तक नहीं कर पाएंगे। ये हो गया। अब इसको मिटाते हैं और इससे संबंधित दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। ये जो है, इस यहाँ से भी क्वेश्चन बनते हैं, यहाँ से भी क्वेश्चन बनता है और यहाँ से भी। ये तो क्वेश्चन ही है, कहने का मतलब इसमें से भी क्वेश्चन बनेगा, इसमें भी से भी क्वेश्चन बनेगा। जैसे बैगनी किन दो रंगों के मिश्रण से बनता है, तो लाल प्लस नीला से बनता है। हरा के किन दो के मिश्रण से बनता है, नीला और पीला से। नारंगी किससे बनता है, पीला और लाल से बनता है। ठीक है, इसको ध्यान में रखेंगे। और ऐसे भी पूछ सकता है लाल लाल और नीला से कौन सा रंग बनता है, तो जानते रहेंगे तब बताएंगे बैगनी। तो इसको एक गोला में जो है इसको पूरा समझ लेंगे, याद कर लेंगे, जैसे हम पहले बताए हैं उसको समझ समझ करके याद कर लेंगे, बहुत आराम से हो जाएगा। तो इससे संबंधित और भी क्वेश्चन बनेंगे, तो देखते हैं उसको वो कैसे बनेंगे।